मैं शिखाश रवास्तौ, मेरे चैनल शिखास किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों आज फिर मैं आपके लिए बिल्कुल नहीं रेसिपी लेकर आई हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं उस रेसिपी को दोस्तों, आज मैं आपको आलू उबालने का बिल्कुल अनोखा तरीका बता रही हूँ, इसके लिए मैंने 6-7 आलू लिये हैं, इन आलूओं को हम पानी में डुबा कर बिल्कुल भी नहीं उबालेंगे, सिर्फ मैंने पानी का कुछ ठीटा दिया है और आलूओं को ताकि आल यदि आपके पास रिंग नहीं है, तो आप कोई भी स्टेंड रख सकते हैं, तो आप स्टील की कोई भी कटोरी रख सकते हैं, अब इन आलू को उबालने के लिए तो सबसे पहले तो मैंने इस रिंग के ऊपर एक बड़ी कटोरी रख दी फैली हुई, जिससे की मेरे आलू क पोटली इस कटोरी के ऊपर आ सके, अब हमें आलू को एक मोटे कपड़े के ऊपर, मोटे कपड़े के अंदर बांधना है, तो आप देख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा मोटा टाइप का कपड़ा ले लिया है, और इस कपड़े को मैं गीला कर लूँगी, तो इस बोल में अच्छी तरह से मैं कपड़े को भिगा लोंगी, ताकि कपड़े में बहुत अच्छी तरह से पानी आ जाए, बहुत जादा हमें नहीं निचोड़ना है, हलके हलके हाथों से कपड़े को मैंने निचोड़ा है, अब बस इस मोटे नैपकिन के ऊपर हमें सभी आलूओं को र पानी में बहने ना पाएं, तो इसके लिए आपको जो भी कपड़ा लेना है दोस्तों वो थोड़ा सा मोटा ले, मोटा नैपकिन ले, तो उससे क्या होगा, वो मोटा नैपकिन लंबे समय तक के पानी को एब्जॉब कर लेगा और बहुत अच्छी भाब बनेगा और हमें पर आलू की पोटली को रख दिया है, और बस अब आप कूकर का धकन लगा दे, कपड़े को थोड़ा सा नीचे जुका ले, ताकि मेरा ये जो धकन है वो आसानी से बंद हो जाए, आप चाहें तो थोड़े से कम आलू भी ले सकते हैं, या थोड़े से जादा आलू भी ले स आपकी पका रहे हैं, और ये आलू बहुत ही स्वादिस लगते हैं, गैस चालू कर दिया है, और कम से कम दो से तीन सीटी बजा लेंगे, अब पूरी तीन सीटी करीब हो चुकी है, मैं कूकर का धकन खोल कर अब आपको दिखा रही हूँ, धीरे से इस पोटली को निकालें, जब पूरी गैस रिलीज हो गई, उसके बाद ही मैंने कूकर का धकन खोला है, ऐसा ना हो कि आलू कच्चे रह जाएं, तो आप देख सकते हैं, इस पोटली को मैं आपको निकाल कर दिखा रही हूँ, थोड़ी से अभी गरम है पोटली, आप सावधानी पूरवक करें, या पिर चुम्टे की मदद से भी ये काम कर सकते हैं, अब कूकर की रिंग को मैंने निकाल लिया, तो ये रिंग रखना बहुत जरूरी है, ताकि जो हमारी प्लेट है वो खराब ना होने पाए, मतलब आलू हमारा प्लेट में अच्छे से आ जाए, अब आप देख सकते हैं, इ बहुत ही जादा पका लग रहा है, ये देखे, कितने आसानी से हमारा आलू छिल रहा है, जितने आलू की आपको जर्वत है, उत्ते ही आलू को छिले, कभी भी एक सांथ हमें पूरे आलू को नहीं छिलना चाहिए, मैंने थोड़े से जादा आलू बाले हैं, ताकि शाम के नाश्ते में भी कुछ बनाना है, मुझे उसमें ये कामा जाए, तो सिर्फ दो से तीन आलू आपको छिल कर दिखा रही हूं, यदि पूरे आलू छिल लूँगी दोस्तों, और फ्रीज में रखते हैं, तो आलू का उपर का हिसा बहुत ही कड़क हो जाता है, अब आप के वैसे बनी रहते हैं, तो दोस्तों रेसिपी अच्छी लगी हूँ, तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल शिखास कीचर को, यदि सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज उसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ कमेंड करके जरूर बताएं कि आप को मेदी एन सब्सक्सी लेगी।